आज बनाएंगे आलू से ज़बरदस्त टेस्टी स्नैक्स की रेसिपी। पहले उबले हुए आलू को कट कर लेना है, उसके बाद इसमें हरी मिर्च डाल के अच्छे से मैश कर लेना है। उसके बाद लहसुन को ग्रेट करके ऐड करना है, उसके बाद ऐड करना है धनिया पत्ती, कसूरी मेथी, लाल मिर्च पाउडर, धनिया पाउडर, चाट मसाला, टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक और कॉर्नफ्लोर। इसका एक डो जैसा बना लेना है। उसके बाद इसके ऊपर डालेंगे ऑयल और अच्छे से स्मूथ कर लेंगे। इसमें अब लगाना है कट और कट लगा के ऐसे रोल जैसा बना लेना है। अब रोल को कट कर लेते हैं। आपको जैसे डिज़ाइन पसंद वैसे ही डिज़ाइंस आप डाल सकते हैं। ऐसे आप इसे फ्रिज में स्टोर करके रख सकते हैं, जब मन हो निकाले और फ्राई करके इसका मज़ा उठा सकते हैं। तो गर्मा गर्म ऑयल में मैंने इसे छोड़ दिया है, गोल्डन ब्राउन कलर आने तक इसे फ्राई करना है। तो लीजिए, बिल्कुल है ready crispy crispy aloo snacks. एक बार बनाने से आप इसका स्वाद भूल नहीं सकते।